हेलो बच्चों, आज हम देखने वाले हैं कक्षा सातवीं की हिंदी दूसरी इकाई पाठ एक अस्पताल। तो इस पाठ में देखिए आपको ये चित्र दिया गया है, उसका वर्णन करना है, आपको लिखना है उसके बारे में। और लेकिन इसमें हम देखने वाले हैं इसका प्रश्न उत्तर, ठीक है? तो इसमें हम देखने वाले हैं प्रश्न उत्तर और इस चित्र का वर्णन मैंने किया हुआ है, अलग से वीडियो मैंने बनाया है बहुत ही डिटेल में अच्छे से। अगर आपने नहीं देखा होगा तो कोई बात नहीं, यहाँ पे भी मैं आपको एक बार समझा देती हूँ, ठीक है? यहाँ पे देखिए अलग अलग लिखा हुआ है, एक यहाँ पे सूचना लिखी हुई है, छोटा परिवार सुखी परिवार, ठीक है। सूचना नहीं, इसे कह सकते हैं सूचना फलक लिखा फलक लिखा, सूचना पट लिखा हुआ है। एक नारा है ये, छोटा परिवार सुखी परिवार, जिसे हमें अप्लाई करना चाहिए हमारे देश में लोगों को। यहाँ पे आईसीयू वार्ड है, यहाँ पे लिखा हुआ है, एक सूचना फलक लिखा है, रोगी से अधिक बात न करे, वार्ड है, हमें पता है ये सारी चीज़ें, ठीक है। और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है एक सूचना कि रोगियों से मिलने का समय क्या है। तो क्या समय रोगी से मिलने का समय सुबह आठ से दस, शाम चार से सात। और यहाँ पे एक देखिए एक नारा लिखा हुआ है, एक बहुत ही अच्छी सूचना लिखी हुई नेत्रदान, और एक दूसरी क्या है, रक्तदान महादान। तो देखिए आप कैसे आपको ये बताना है। उपयुक्त चित्र में अस्पताल से संबंधित जानकारी, सूचना व उनका पालन करने का वर्णन दिया गया है। यह अस्पताल है, यहाँ पर कुछ रोगी प्रतीक्षा कर रहे हैं, डॉक्टर बीमार व्यक्ति को देखने जा रहे हैं। एक परिचारिका यानी नर्स एक रोगी को पहिएदार कुर्सी पर लेकर आ रही है। नेत्रदान और रक्तदान के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए रक्तदान महादान और नेत्रदान के घोष वाक्य लगाए गए हैं। यहाँ पे हमने देखा ना, एक जो नर्स है परिचारिका, वो एक महिला को व्हील चेयर पे लेके आ रही है, उसके पैर चोटिल हैं और उसमें प्लास्टर बंधा हुआ है। कुछ लोग यहाँ पे हैं जो अपनी बारी का इंतज़ार कर रहे हैं, डॉक्टर का इंतज़ार कर रहे हैं, है ना। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे काउंटर्स हैं, यहाँ पे दो, एक महिला और एक पुरुष यहाँ पे बैठे हुए हैं, अपना काम कर रहे हैं, लोगों की हेल्प करने के लिए हैं यहाँ पे। यहाँ पे हम एक डॉक्टर डॉक्टर को भी देख रहे हैं कि जिनके हाथ में फ़ाइल है। और यहाँ पे एक महिला को देख रहे हैं जिसके हाथ में एक शिशु है और एक उसके पास एक छोटा सा बच्चा भी है जो डॉक्टर की तरफ देख रहा है, कुछ उसके बारे में बोल रहा है। और हम देख रहे हैं डॉक्टर के गले में एक स्टेथोस्कोप भी है, जिससे डॉक्टर क्या करता है, उसकी हेल्प से लोगों की धड़कन की जांच करता है, ठीक है। और यहाँ पे इसे देख रहे हैं हम इस व्यक्ति को, यह यह व्यक्ति कंप्यूटर पे काम कर रहा है कुछ।
तो यहाँ पे देखते हैं, नेत्रदान और रक्तदान के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए रक्तदान, महादान और नेत्रदान के घोष वाक्य लगाए गए हैं। रोगी से मिलने के लिए सुबह आठ से दस एवं शाम चार से सात बजे तक का समय निश्चित किया गया है। छोटा परिवार सुखी परिवार का आदर्श सूचना फलक पर लिखा गया है ताकि लोग छोटे परिवार के महत्व को समझें। अस्पताल में एक और कूड़ादान भी रखा हुआ है। चारों तरफ़ स्वच्छता है। रोगी से अधिक बात करने, करके लोग उसे परेशान न करें, इसीलिए शांति व्यवस्थापन से संबंधित सूचना दी गई है। गहन चिकित्सा केंद्र यानी कि आईसीयू, ठीक है, आईसीयू के पास एक पहरेदार खड़ा है। वार्ड के बाईं तरफ़ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का पोस्टर दिखाई पड़ रहा है, जिससे स्त्री शिक्षा की, स्त्री शिक्षा महत्व की स्थापना की गई है। यहाँ पे देखो, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, यहाँ पे ये रहा, ठीक है, ये यहाँ पे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ यहाँ पे लिखा हुआ है। चलिए अब हम इसका प्रश्न उत्तर देखते हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ है, चित्र पर दिए गए चित्रों को देखकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक शब्द में लिखिए। एक शब्द में सिर्फ एक वर्ड में सिर्फ आपको आंसर देना है। तो बहुत ही सिंपल है, बहुत ही ईजी है। उपयुक्त चित्र में क्या दिख रहा है? अस्पताल। कितने रोगी प्रतीक्षा कर रहे हैं? तीन। चित्र में कितने कूड़ेदान दिख रहे हैं? एक। आईसीयू के बाहर कौन खड़ा है? पहरेदार। चित्र में कितने डॉक्टर दिखाई दे रहे हैं? दो। एक हमने देखा जो डॉक्टर के हाथ में फाइल थी, दूसरा हमने देखा एक डॉक्टर जिसकी जो बच्चे, जो बच्चा डॉक्टर को दिखा रहा है, ठीक है, बच्चे के पास में जो खड़ा है। निम्नलिखित वाक्यों के सामने सही अथवा गलत के सामने गलत का निशान लगाइए। अस्पताल में स्वच्छता है, बिल्कुल सही। चित्र में जगह जगह कूड़ेदान रखा गया है, गलत, जगह जगह पे नहीं रखा गया, हमने देखा। काउंटर पर लोग झगड़ा कर रहे हैं, गलत, काउंटर पर लोग पूछताछ करने के लिए आते हैं। अस्पताल में शांति बनाए रखनी चाहिए, बिल्कुल सही। रक्तदान को महादान कहा गया है, सही है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए। एक वाक्य में लिखना है यानी एक सेंटेंस में लिखना है आपको, एक वर्ड में नहीं। कौन सा परिवार सुखी होता है? छोटा परिवार सुखी परिवार होता है। महादान किसे कहा गया है? रक्तदान को महादान कहा गया है। अस्पताल में रोगी से मिलने का समय क्या रखा गया? अस्पताल में रोगी से मिलने का समय सुबह आठ से दस और शाम चार से सात बजे तक रखा गया है। रोगी से अधिक बातें क्यों नहीं करनी चाहिए? रोगी से अधिक बातें नहीं करनी चाहिए क्योंकि उसे आराम की ज़रूरत होती है। अस्पताल में शांति क्यों बनाए रखनी चाहिए? अस्पताल में शोर करने से रोगियों को परेशानी होती है, इसलिए वहाँ शांति बनाए रखनी चाहिए।
निम्नलिखित शब्दों में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। अब यहाँ पे ये फिलिंग द ब्लैंक से बच्चों देखो यहाँ पे एक वर्ड पहले दिया गया है, कुछ वर्ड्स पहले दिए गए हैं और कुछ वर्ड्स बाद में, बीच में आपको इस जो ब्रैकेट्स में दिया गया है जितने वर्ड्स उनको जो राइट है वर्ड वही आपको यहाँ पे भरना है। तो रोगी से अधिक बातें, यहाँ पे आएगा बातें न करें, तो यहाँ पे मैंने आंसर लिखा हुआ है बातें। छोटा आंसर देखो यहाँ पे लिखा हुआ है आंसर, छोटा परिवार सुखी परिवार, यहाँ पे सुखी लिखा हुआ है तो हम लिखेंगे यहाँ पे। अब आगे बढ़ते हैं, अब मैं आपको बताती जाती हूँ, आप समझ जाना। जैसे यहाँ पे डैश तो क्या आएगा, ब्रैकेट में दिया हुआ है, वहाँ पे हमने देखा शांति, तो यहाँ पे आएगा शांति बनाए रखें। आप देख लीजिए यहाँ पे क्या क्या है, सुखी, शांति, रक्तदान, बातें, देखभाल। तो हमने ये देख लिया, क्या क्या देख लिया, बातें हो गया, सुखी हो गया, है ना, शांति हो गया। अभी दो बचे हैं, रक्तदान और देखभाल, देखते हैं कहाँ पे आता है। हाँ यहाँ पे देखो डैश, तो यहाँ पे क्या आएगा, महादान के पहले रक्तदान, ठीक है, रक्तदान महादान। और उसके बाद अस्पताल में मरीजों की क्या की जाती है, देखभाल की जाती है। तो हो गया सारा हमारा ये सारे क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो गए स्टूडेंट्स। कोई डाउट रहे कमेंट सेक्शन में पूछिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। आप कोई डाउट रहे तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए, उनको भी हेल्प मिल जाएगी। आपको चाहिए तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आप इजीली लिख पाओ, ठीक है। अगर आपके पास डाइजेस्ट नहीं है, वर्कबुक नहीं है या फिर वर्कबुक कंप्लीट नहीं है तो आप इसकी मदद से कर सकते हो, इसलिए आप स्क्रीनशॉट ले लो और फिर आप लिख सको उससे, इसलिए आप अच्छे से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। सो मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि आपकी हेल्प हो सके, ओके। तो फिर भी अगर कोई आपको प्रॉब्लम रहे, डाउट रहे तो आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, ओके।